पूरे हफ्ते की मेरी वीडियो पर जिसका कमेंट होगा सबसे अच्छा, जिसका अंदाज होगा सबसे अनोखा, वो ही बनेगा इस शनिवार का लकी विजेता। देखी जाएगी उसकी कुंडली, फ्री में किया जाएगा विश्लेषण। मेरी इस हफ्ते की सभी वीडियोस पर करना है आपको कमेंट और मैसेज पर भेज देनी है अपनी कुंडली की पूरी डिटेल। तो जानेंगे इस शनिवार लकी कौन।
नमस्कार, जय माता दी। मैं हूं आपकी अपनी Life Designer Acharaya Jeetu Singh. Rakshabandhan का त्योहार आता है तो हर बहन के दिल के अंदर कुछ उम्मीदें जाग जाती हैं। वो उम्मीदें ऐसे जागती हैं जैसे कि हमारी रक्षा का वचन लीजिए जी। दूसरी बात, बहुत अच्छे अच्छे उपहार मिलने वाले होते हैं। और तीसरी बात आती है कि जो एक प्यार कहीं ना कहीं साल भर हल्का सा दबता है वो फिर से उजागर होना, अट्रैक्शन, एक दूसरे से मिलने की ललक होना। तो ये सारा त्योहार डेडिकेटेड होता है भाई बहन के पवित्र रिश्ते पर। भाई हो भी क्यों ना, ये बड़ा ही अनमोल सा रिश्ता होता है। बचपन साथ में गुजारा होता है, साथ साथ बड़े होते हैं, साथ साथ बहुत सारी चीज़ें, समस्याएं, सुख दुख बांटते हुए एक उम्र की पड़ाव की तरफ चलते हैं। तो ये रिश्ते वाकई ही बड़े अनमोल होते हैं। इस रिश्ते में कोई आंच ना आए, यही हमारा मकसद होता है कि जो भी चीज़ें हम आपको बताएं उससे ना कि आपके रिश्तों में कुछ कड़वाहट आए, बल्कि आपका रिश्ता और ज़्यादा अच्छा हो जाए, और ज़्यादा प्यार गहन हो जाए, और तो और, और ज़्यादा आपके अंदर एक दूसरे के प्रति बहुत ही अच्छी भावना, बहुत ही अट्रैक्शन और बहुत ही खिंचाव हो इस रिश्ते में। जब प्यार होता है ना तो टकरार होती है, लेकिन टकरार बढ़ने नहीं देना चाहिए कभी भी। दूर हो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन दिल के तो करीब रहने चाहिए कुछ रिश्ते, और ये रिश्ता वैसा ही है। मैं हर एक से यही गुजारिश करना चाहूँगी कि सब लोग अपने घर में अगर बहुएं हैं तो उन्हें उनके भाइयों तक ज़रूर जाने दें, इस रिश्ते को बहुत ही अच्छे से निभाने दें। और अगर आपके घर में बेटियां हैं, भाभी नहीं आने दे रही है, तो भी कोशिश कीजिएगा, ये समय ऐसा है भाई मान जाइए भाभी जी, अपनी ननद को आपके हस्बैंड यानी उसके भैया के हाथों पर, कलाई पर राखी ज़रूर बांधने दीजिए, क्योंकि आखिर आप भी तो किसी की बहन हैं। तो ये कहने का मतलब ये होता है कि जब चीज़ें हमारे ऊपर लागू होती हैं तो हम बहुत सारे उसके सिस्टम निकालना शुरू कर देते हैं, लेकिन जब हम दूसरों के ऊपर लागू करते हैं तब शायद हम भूल जाते हैं कि हमारे भी कुछ रिश्ते ऐसे हैं जो हमारे साथ अभी तक चल रहे हैं।
तो ऐसे में ये त्योहार अच्छा त्योहार है, प्यार का त्योहार है, बहुत ही अट्रैक्शन का त्योहार है, तो इसे उतनी ही उत्सुकता से मनाना चाहिए। अब हम बात करते हैं कि अब हम शुभ मुहूर्त की बात कर लेते हैं, क्योंकि मुहूर्त बहुत ज़रूरी होता है। हम राशियों की भी बात करेंगे कि किस राशि वाली बहन को कौन से रंग की कलाई अपने भैया की, कौन से रंग की राखी अपने भैया की कलाई पर बांधनी चाहिए, जिससे आपके रिश्तों में अगर हल्की सी भी कड़वाहट बढ़ चुकी है तो वो दूर हो जाए और ये रिश्ता फिर से जानदार होता हुआ, प्यार से भरा हुआ हो जाए। चलिए, सबसे पहले तो हम पूर्णिमा की बात कर लेंगे। पूर्णिमा तिथि आरंभ कब से हो रही है? दो तारीख को, दो अगस्त को जो पूर्णिमा तिथि आरंभ हो रही है वो रात को नौ बजकर के अट्ठाईस मिनट पर आरंभ होगी, शुरू होगी और ये तिथि कंप्लीट होगी नौ बजकर के सत्ताईस मिनट रात को तीन अगस्त को, यानी रक्षाबंधन का जो त्योहार है जो मनाना चाहिए वो तीन अगस्त को ही मनाना चाहिए। अब आती है उसमें भी मुहूर्त की बात देखी जाती है कि मुहूर्त सबसे अच्छा कौन सा होता है। नौ बजकर के सत्ताईस मिनट से और तीस सेकंड लगभग ये मुहूर्त जो है, इतने बजे नौ बजकर सत्ताईस मिनट तीस सेकंड से लेकर के नौ बजकर के ग्यारह मिनट इक्कीस सेकंड, यानी सुबह के नौ बजे से लेकर के रात के नौ बजकर के ग्यारह मिनट इक्कीस सेकंड तक का कितना लंबा, यानी पूरे दिन का मुहूर्त है। ये लगभग बहुत सालों बाद ऐसा मुहूर्त मिला है। बहुत खास संयोग भी है इस बार, क्योंकि ये जितने भी संयोग की बात होगी ये दूसरे वीडियो में बात होगी। बहुत सारी चीज़ें बताएंगे कि ये इतना अद्भुत क्यों है इस बार राखी का त्यौहार। अवधि जो है, जो आवर्स है, यानी कितना समय बहनों को मिल रहा है अपने भैया के साथ राखी मनाने का, ग्यारह घंटे और लगभग तैंतालीस मिनट, फोर्टी थ्री मिनट। ये कितना लंबा समय है, यह पूरा दिन डेडिकेटेड हो गया जी आपको भैया और बहनों के लिए। अपराह्न मुहूर्त की बात करते हैं। अपराह्न मुहूर्त दोपहर एक बजकर के पैंतालीस मिनट से सोलह सेकंड से शुरू होगा और शाम के चार बजकर के तेईस मिनट और सोलह सेकंड पर खत्म होगा। प्रदोष मुहूर्त शाम के सात बजकर के एक मिनट से ये शुरू होने वाला है और रात के ही नौ बजकर के ग्यारह मिनट और इक्कीस सेकंड पर यह मुहूर्त समाप्त होगा। तो आपको मुहूर्त तो मिल गया। अब मुहूर्त के बाद हम बात करते हैं कि किस राशि वालों को कैसे राखी बांधनी चाहिए। मेष राशि की बात कर लेते हैं। मेष राशि की बहनें तैयार हो जाइए, नोट कर लीजिए जल्दी से।
आपकी राशि का जो स्वामी है वो मंगल होता है और मंगल इंडिकेट करता है लाल रंग को, शुभता की ओर। तो ऐसे में आपको लाल रंग की कलाई पर राखी ज़रूर बांधनी चाहिए, चाहे सूत का धागा बांधिए, चाहे आपने जो बड़ी डिज़ाइनर राखी ली है, कुछ लोग गोल्ड की ले लेते हैं, चांदी की ले लेते हैं, सब लीजिए, लेकिन एक लाल धागा ज़रूर अपने भैया की कलाई पर ज़रूर बांधिएगा। और कुमकुम से तो तिलक किया ही जाता है, ये आप सब जानते हैं, कुमकुम से तिलक ज़रूर करना चाहिए। लेकिन अगर कई बहनों को कुछ खास तिलक भी अगर ज़रूरत पड़ती है, हम वो भी बताने वाले हैं। और मिष्ठान तो ज़रूर खिलाना ही होता है, जो वेराइटी आप खिलाएंगे, जितना खिलाना है अपने भैया को ज़रूर खिलाइएगा। वृष राशि की बात कर लेते हैं। वृष राशि का जो लॉर्ड होता है that is शुक्र, यानी उनके वृष राशि के स्वामी शुक्र हैं। हमेशा ऐसे बहनों को गुलाबी रंग का धागा ज़रूर बांधना चाहिए। हमने कहा ना, आप वैरायटी कितनी भी बांध दीजिए, कैसे भी कर लीजिए, लेकिन जो ज़रूरी है, नेसेसिटी है, वो ये है कि आपने गुलाबी रंग का धागा अपने भैया की कलाई पर ज़रूर बांधना है, मिठाई मिष्ठान ज़रूर करना है, अगर हो सके तो पंचमेवा ज़रूर रखिए आप साथ में। मिथुन राशि की बात कर लेते हैं। मिथुन राशि वालों, आपके राशि का लॉर्ड होता है मरकरी यानी बुध। कितनी भी राखियों का प्रयोग कर लीजिए, जो भी पहनाना है पहना दीजिए, लेकिन आपको हरे रंग का ये धागा एक ज़रूर आपने अपने भैया की कलाई पर डालना ही डालना है, बांधना ही बांधना है। यानी ये वो धागा है जो आप दोनों के बीच में एक प्यार को जिंदा रखेगा हमेशा के लिए। कई बार मजबूरियों के चलते हुए कुछ प्यार दबने लगता है, ऐसा नहीं कि ख़त्म होता है, भाई बहन का प्यार तो ख़त्म कर ही नहीं सकता दुनिया का कोई ताकत, लेकिन उसके अंदर जो हल्का सा कड़वापन आने लगता है ना, वो भी नहीं होना चाहिए। तो इसीलिए आपको हरे रंग के धागे का ज़रूर प्रयोग करना है। कर्क राशि की बात कर लेते हैं। कर्क राशि का जो लॉर्ड है वो चंद्रमा है, वाइट रंग को इंडिकेट करता है, लेकिन आपको क्रीम रंग का सूत ये ज़रूर अपने भैया की कलाई पर डालना ही डालना है। चमकीला रंग आप ज़रूर करते हैं, सुनहरा रंग, वाइट, सिल्वर, ये भी आप कर सकते हैं। तो यानी सुनहरे रंग की चांदी की राखी सबसे बेस्ट उत्तम रहेगी आपके लिए। अगर आप चांदी की राखी बांधते हैं तो ये बहुत ही उच्च अच्छा रहेगा। और लेकिन मिष्ठान की बात करते हैं, मिष्ठान तो आपको ज़रूर करना। हाँ, आप जब भी भैया की कलाई पर राखी बांधे तो पीले चंदन को ज़रूर रख लीजिए साथ में, यानी आप रोली का तिलक लगाते हो, थोड़ा सा चंदन का तिलक भी ज़रूर अपने भैया के मस्तक पर लगाइएगा। सिंह राशि की बात कर लेते हैं। सिंह राशि वालों, आपके राशि के लॉर्ड हैं सूर्य।
तो सीधा सीधा तेज की ओर इंडिकेट कर रहा है। तो तेज का मतलब हो गया कि हमें चमकीला रंग, पीला रंग और गोल्ड की राखी बांध सकते हैं। अगर आप गोल्ड की राखी बांध सकते हैं तो ये तो भैया की भी बल्ले बल्ले हो गई और आपके लिए भी अच्छा है कि आपको एक अच्छा तोहफा देने के आएगा काम। तो आप गोल्ड की राखी बांध सकते हैं। इनफैक्ट पीले रंग का धागे का ज़रूर आप इस्तेमाल कीजिए, नारंगी रंग का इस्तेमाल कीजिए, वो बहुत अच्छा माना जाएगा। इस समय तो कहा जाता है कि ग्रहों की एक सिचुएशन को कंट्रोल करता है और जब हम ग्रहों की सिचुएशन को कंट्रोल करते हैं, यकीन मानिए आपके सपोर्टिव में आ जाते हैं प्लेनेट सारे। यानी जो आपको प्लेनेट एंटी जा रहे हैं, कहीं ना कहीं डिस्टर्बेंस दे रहे हैं, तो वो डिस्टर्बेंस नहीं देते हैं। चलिए अगली राशि की बात कर लेते हैं, कन्या राशि की बात कर लेते हैं। अगेन राशि के लॉर्ड बुध होते हैं, यानी आप सारी चीज़ों का इस्तेमाल कीजिए, जो भी करना है करिए। गणे गणेश भगवान का नाम लेते हुए तो अपने भैया की कलाई पर हरे रंग की ही राखी बांधिएगा, बहुत अच्छा माना जाएगा, बहुत शुभता देगा आपको, यकीन मानिए आपके रिश्तों में जान डाल देगा। अगली राशि की बात कर लेते हैं, तुला राशि की वालों। तुला राशि वालों, आपकी राशि के लॉर्ड भी शुक्र हैं। आपको सिल्वर कलर का, सिल्वर कलर का आपका प्रयोग ज़्यादा कर सकते हैं और तो और गुलाबी रंग का प्रयोग कर सकते हैं। तो आपको भी गुलाबी रंग और सिल्वर रंग इसका ही प्रयोग करना चाहिए। इन इसके अलावा आप कुछ भी डेफिनेटली है, कुछ इच्छाएं होती हैं, बहुत स्टाइलिश, बहुत डिज़ाइनर राखियाँ बांधना चाहती हैं अपने भैया की कलाई पर, लेकिन सिल्वर रंग का और ख़ास करके आपने गुलाबी रंग का प्रयोग आपने ज़रूर करना है। अगली राशि की बात कर लेते हैं, वृश्चिक राशि। इसके लॉर्ड है मंगल, अगेन इंडिकेट करते हैं आपके लाल रंग को, शुभता को। तो ऐसे में आपने लाल रंग का प्रयोग ज़रूर करना है राखी में। धागा कर दीजिए, क्योंकि आपने राखी कैसे भी डिज़ाइनर ली है, लेकिन धागा जो है, सूत का धागा जो होता है वो पीले रंग का, लाल रंग का, बहुत सारे कलर्स का आजकल मिल जाता है, लेकिन आपको लाल रंग का धागा ज़रूर अपने भैया की कलाई पर डालना है। अगली राशि की बात कर लेते हैं, धनु राशि की बात। धनु राशि वालों, आपकी राशि के लॉर्ड होते हैं गुरु जुपिटर। पीले रंग का प्रयोग ज़्यादा कीजिएगा। इनफैक्ट आप पीले चंदन का भी तिलक लगाइएगा, और तो और अगर पीले रंग के वस्त्र दे सकें आप अपने भैया को लाइट येलो टोन में, मे बी it's a hanky, एक रुमाल ही हो सकता है, कुछ भी हो सकता है जो आप देना चाहते हो, तो पीले रंग का प्रयोग ज़रूर कीजिएगा। बड़ी शुभता को इंडिकेट कर रहा है और साथ के साथ आपके रिश्तों की कड़वाहट को तो खत्म करेगा करेगा और तो और एक दूसरे के प्रति एक बहुत ही अट्रैक्शन पैदा कर देगा और रिस्पेक्ट, एक दूसरों की रिस्पेक्ट, एक दूसरे के केयर, ये सारी चीज़ें इंडिकेट कर रहा है। तो आपको पीले रंग का प्रयोग ज़रूर करना है। भैया की हाथ में जब भी कलाई बांध रहे हैं तो पीले धागे को ज़रूर बांधना, पीला धागा मिस नहीं करना है अपने।
मकर राशि की बात कर लेते हैं तो शनि देव, शनि महाराज हैं इसके लॉर्ड, यानी आप काले रंग का प्रयोग तो नहीं कहेंगे हम, क्योंकि काले रंग का प्रयोग कभी भी ऐसे शुभ कार्य के लिए नहीं किया जाता है। तो आपको नीले रंग का प्रयोग थोड़ा सा ज़रूर होना चाहिए। जैसे आप राखी लेते हैं तो राखी के ऊपर कुछ डिज़ाइनिंग जो बनी होती है वो ब्लू कलर में हो, तो आपने ब्लू कलर का प्रयोग ज़्यादा लेना है जब भी आप अपने भैया के हाथों में कलाई में राखी बांध रहे हैं, क्योंकि बाकी सारे डाल दीजिए। हाँ, उसके साथ आपने एक लाल रंग का धागा ज़रूर डालना है भैया के कलाई पर, बट जो राखी आप ले रहे हैं उसमें ब्लू कलर इन्हेंस हो, अप हो थोड़ा सा, तो बहुत अच्छा और शुभता का इंडिकेट करता है। अगली राशि की बात कर ले, कुंभ राशि, इसके लॉर्ड भी सैटर्न होते हैं, शनि होते हैं, तो आपको भी नीले रंग का ही ज़्यादा प्रयोग करना है। इसके अलावा आप सिल्वर कलर का कॉम्बिनेशन बना सकते हैं, यानी सिल्वर और ब्लू के कॉम्बिनेशन के साथ अगर आप राखी लेते हैं तो बहुत अच्छा माना जाएगा। मीन राशि की बात कर रहे थे, आखिरी राशि है। मीन राशि वालों के लॉर्ड हैं अगेन जुपिटर गुरु, तो आपको पीला रंग का धागा तो डेफिनेटली डालना ही डालना है। भैया की कलाई पर बहुत अच्छे से प्यार से उस धागे को बांधना है और साथ के साथ आपने पीले चंदन का प्रयोग ज़रूर करना है। और इनफैक्ट इसके लिए जो मिठाई आप खिला रहे हो उसमें पीली मिठाई का ध्यान रखिएगा ज़रूर हो। तो देखा आपने सब राशि वाली बहनें, आपने किस तरीके से अपने भैया की कलाई पर राखी बांधनी है, कौन से कलर का प्रयोग करना है। हाँ, एक वीडियो हम निकालेंगे जिसमें हम ये बताएंगे कि आपको थाली कैसे सजानी चाहिए। हम बेसिक चीज़ें भूल जाते हैं। जब भी हम बेसिक चीज़ों को भूलते हैं वहीं से हमारी ज़िंदगी में तनाव शुरू होते हैं। तो हम नहीं चाहते आपकी ज़िंदगी में ज़रा सा भी तनाव हो, तो इसीलिए आपने सबसे पहले इस तरीके से राखी बांधनी है, इस कलर का प्रयोग करना है, जो भी हमने आपको अभी अभी राशियों के अनुसार बताया है। अगली वीडियो में आप बहुत सारी चीज़ें और इन्फॉर्मेशंस देंगे। समय भी आपको बता चुके हैं किस समय आपने राखी अपने भैया की कलाई पर बांधनी है। आप लोगों का ये त्यौहार बहुत ही खुशनुमा हो। सभी को ढेरों शुभकामनाएं हैं रक्षाबंधन की। आपके जीवन में, आपके भैया के जीवन में हमेशा खुशियां बनी रहे। नमस्कार।